BCI ने AIB exam को लेकर कुछ update डाले हैं अपनी website के उपर जिसके शमन्द में आज की इस वीडियो में चाचा करने वाले हैं नमस्कार दोस्तों मैं advocate मुकेश बगडिया स्वागत करता हूँ आपका आपके इस YouTube चैनल पर यदि आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया हैं तो प्लीज आप इस चैनल को subscribe करें क्योंकि इस चैनल पर ऐसी ही जानकरिया यानि यानि लो से related जो भी जानकरिया है वह आपको उप लबद होने वाली है साथ या बेल आइकन भी होशी दबाए क्योंकि बेल आइकन से ही आपको मेरी जो भी वीडियो के अपडेट है वो आप तक पहुंसती रहेगी लेकिए जो भी लो स्टुडेंट होते हैं उन्हें एक वकील के रूप में अपने आपको इन्रॉल करवाने के लिए समंदिक जो भी स्टेट बार कांसिल होती है उसमें अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है लेकिन 2010 के बाद में BCI यानि जो बार कांसिल ऑफ इंडिया है उसने एक सर्कुलेशन निकाला उसने का कि जो भी 2010 के बाद में LLB करते हैं या जिन्होंने LLB की है 2010 में उन सभी लो स्टुडेंट्स को जो स्टेट बार कांसिल है उसमें अपना इन्रॉल्मेंट कराने के बात भी जो एक एक्जाम है AIBE यानि All India बार एक्जाम आपको दे रही होगी और यह एक्जाम वर्स में दो बार होती है इस बार यह एक्जाम अगस्त माहें थी और अगस्त में जो कोरोना का परपोप चल रहा है वो काफी ज़्यादा चल रहा है इस मद्धन अजब जो BCI ने अपना एक सर्कुलेशन जारी किया और BCI ने कहा कि यह एक्जाम पोस्टपॉन की जाती है BCI ने अब नया अपडेट अपना डाला है वेबसाइट के उपर जिसका भी मैं लिंक जो भी है फोटोज वगरा जो स्किन पशे हो जाएगा आप उसे देख लेना देखिए उस सर्कुलेशन के मुताबिक जो AIB की एक्जाम देना चाते थे यानि AIB की एक्जाम की डेट 17 अक्टूंबर कर दी गई है 17 अक्टूंबर तक आप AIB एक्जाम के लिए रेसिटर्ट करवा सकते हैं तो आप यह ध्यान लख सायद के उपर जाए और इस सूचनाव के संबंद में तत्थे की जाज कर सकते हैं इस वीडियो का उत्देश मैज इतना है कि यह एक्जाम आट नॉम्बर को लगेगी और जो अगस्त में एक्जाम होने वाले की वो पॉस्ट पॉन कर दी गई है और साथ ही जो रजिस्टेशन की डेट है जो वेक्ति AIB की एक्जाम देना चाते हैं जो भी एडवोकेट्स हैं उनके लिए डेट बढ़ा दी गई है और डेट 17 अक्टॉम्बर कर दी गई है और साथ ही जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबसे मेरा यह निवेदन है कि आप इस वीडियो को ऐसे लोगों तक पहुँचा है जिनने इस जानकारी क्याम शेकता है और यदि आप किसी वीडियो चाते हैं तो मुझे आप कॉमेंट में लिख सकते हैं मैं कौशिश करूँगा आपके वीडियो बनाने की धन्यवारत